ऐसा है कि भारतिय जन्ता पार्टी और NDA की पूर्व भहुमत की सरकार देश के अंदर है और जब जब चुनाव आते हैं तब तब लोगों को मुद्दे से हटाने के लिए कोई ना कोई नया शगुफता जो है वो केंद सरकार और भाजपार ले आती है उसी तरज पर जैसे पहले इन्होंने फुलवामा के नाम पर वोट माँगा उसके बाद आर्टिकल 370 के नाम पर वोट माँगा राममंदिर के लाम पर वोट माँगा और अब पहले इस। इसन अमेंडमेंट बिल के नाम पर लोगों को ब्रहमित करने की कोशिश करी और अब जाकर जो है वो यूनिफॉर्म सिवल कोड के बारे में एक डिबेट छेडने का प्रयास देश के अंदर किया जा रहा है और जो असली मुद्दे देश के अंदर है अनिम्प्लॉइमेंट च सरकार को नहीं मिला है हमारी बॉरोइंग कपैसिटी को केंद सरकार ने कम कर दिया है और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कम कर दिया है चार अजार करोड रुपे का घाटा हिमाचल प्रदेश को उसकी वज़ा से हुआ है इन चीजों पे तो सरकार और भाजपा की सरकार और भाजपा के नेता कोई प्रतिक्रिया है हिमाचल मैं देते नहीं है मगर इस तरीके के मुद्दों को जो है वो भढ़काने की कोशिश की जारी हमने ये कहा है कि यूनिफॉर्म सिवल कोड जब भी आएगा हम इसका समर्थन करेंगे कॉंग्रेस पार्टी भी जो है हम कॉ अब हिन अंग है और कॉंग्रेस पार्टी हमारे देश में एकता और अखंडता को आगे ले जाने में हमेशा कॉंग्रेस पार्टी ने अपना योगदान दिया है आज इन वेन जब यह लाया जाएगा उस समय इसके उपर पूरा समर्थन दिया जाएगा मगर अभी जो बर् मंतरी के ओपर कोई एक्षन लिया गया है ना वहाँ पे कोई एमर्जेंसी लगाई गयी है ना वहाँ पे गवर्नर्स रूर लगाया गया है और यही चीज हमको देश के और राज्यों में भी देखने को मिलती है तो मेरा कहने का ताथ पर यह यह है कि जो असली इशूज है burning issues है देश के अंदर उसके ओपर भाजपा बात करती नहीं और लोगों को भ्रमित करने के लिए मुद्दा बनाने के लिए इस तरीके की एक नई डिबेट जो है वो देश के अंदर छेड़ देती है जिसकी वज़ा से जो असली issues लोगों के है वो कहीं न कहीं center stage पे ना रहकर पीछे हड़ जाते है जो सही चीज नहीं है